अगर आप स्नैपचैट यूज़र हैं तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं। अगर आप स्नैपचैट पर स्पॉटलाइट वीडियोस अगर आप अपलोड करते हैं या स्नैपचैट पर फॉलोअर्स आपके बहुत सारे हैं, बहुत से फ्रेंड्स हैं आपके, उनसे आप चैट करते हो, तो आपके लिए जो अपडेट मैं लेके आया हूँ स्नैपचैट पर जो न्यू अपडेट आया है वो जानना आपको बेहद ही ज़रूरी है। क्या अपडेट है मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल Pandey Hacks को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करें, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे कंटेंट लेके आता रहता हूँ। तो स्नैपचैट पर जो अपडेट है वो प्राइवेसी पॉलिसी को लेके है। जी हाँ, अगर आप स्नैपचैट यूजर हैं तो स्नैपचैट से रिलेटेड प्राइवेसी पॉलिसी अपडेट्स को जानना आपके लिए बेहद ही ज़रूरी हो जाता है। वो अपडेट क्या है दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ। स्नैपचैट पर अगर आप जाते हैं, स्नैपचैट पर जाने के बाद यहाँ पर प्रोफाइल फोटो पर आपको क्लिक कर देना है। उससे पहले बता दूं कि स्नैपचैट आपका अपडेटेड होना चाहिए। अपडेट कर लेने के बाद स्नैपचैट आप ओपन करेंगे तो आपको क्या करना है दोस्तों, आप यहाँ पर सेटिंग्स का जो आइकन है, सेटिंग्स वाले आइकन पे क्लिक करके आपको नीचे जाना है और नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा मोर इन्फॉर्मेशन का। मोर इन्फॉर्मेशन के अंडर जो आपको पहला ऑप्शन मिल रहा है प्राइवेसी पॉलिसी का, प्राइवेसी पॉलिसी पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने ऐसा इंटरफेस देखेगा और यहाँ पर आपको टॉप पे ही देख सकते हैं दिखाई दे रहा है, यहाँ पर लिखा हुआ है प्राइवेसी को लेकर लिखा हुआ है कि we have updated our privacy policy effective 26 February 2024। You can view the prior privacy policy which applies to all users until 26 February 2024 here. यहाँ पर बोल रहा है कि 26 फरवरी 2024 से ये प्राइवेसी पॉलिसी चेंज होने जा रही है, जो कि बहुत ही प्रायर प्राइवेसी पॉलिसी है। यहाँ पर बोल रहा है कि ये ऑल यूजर्स के लिए रहेगा और यहाँ पर प्राइवेसी पॉलिसी देख सकते हैं 26 फरवरी से यहाँ पर स्टार्ट हो रही है, चेंज हो रही है। तो यहाँ पर देख सकते हैं नीचे पूरा बताया गया है कि प्राइवेसी पॉलिसी में आपका क्या-क्या चेंजेज हो रहे हैं, ये यहाँ पर सारा कुछ बताया गया है। देख सकते हैं यहाँ पर पूरा यहाँ पर लिखा हुआ है कंट्रोल ओवर योर इंफॉर्मेशन। आपके इन्फो यहाँ पर देख सकते हैं बोल रहा है कि control over your information and setting is core part of Snapchat experience. Here you will get more available link, download tools, provide instruction, delete data your account, we want to control your information so provide range tools including. तो यहाँ पर क्या चेंजेज हो रहे हैं देख सकते हैं। पहले यहाँ पर मिल रहा है आपको access and update your information. यहाँ पर बोल रहा है कि यहाँ पर you can access and edit most of basic account information right in our services, just navigate to your setting and you will see option available. यहाँ पर बोल रहा है कि कुछ भी अगर आप एक्सेस करना चाहते हो कोई भी इंफॉर्मेशन, तो यहाँ पर आपको सेटिंग में वो यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा आपको अभी जो चेंजेज हो रहे हैं। दूसरा यहाँ पर मिलेगा कि डिलीट your information, अगर आप इंफॉर्मेशन को डिलीट करना चाहते हैं या अपने अकाउंट को अगर आप डिलीट करना चाहते हैं तो कैसे आप यहाँ पर डिलीट कर सकते हैं। सब कुछ इन्फॉर्मेशन डिलीट करना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप मेमोरीज डिलीट करना चाहते हैं, आपका माई ए आई अगर आप डिलीट करना चाहते हैं, स्पॉटलाइट सबमिशन अगर आप डिलीट करना चाहते हैं, तो वो इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आप रीड कर सकते हैं, वो भी चेंजेज होने वाले हैं। दूसरा यहाँ पर क्या चेंजेज हो रहे हैं कि control who can see your content, यहाँ पर आपके कंटेंट को कौन देख रहा है वो भी आप कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ पर कैसे कर सकते हो यहाँ पर नीचे बता रहा है। और दूसरा चेंजेज यहाँ पर हो रहा है कि control who can contact you, आप यहाँ पर बोल रहा है कि आप जिससे आप चैट करना चाहते हो उसी से आप चैट कर सकते हो, ऐसा यहाँ पर चेंजेज मिलने वाला है आपको। और दूसरा यहाँ पर मिल रहा है कि चेंज योर परमिशन, आप परमिशंस को भी चेंज कर सकते हो, जैसे कि if you provided access phone contact, यहाँ पर आप चेंज कर सकते हो, फ्रेंडली ईजियर बना सकते हो, चेंज लेटर योर सेटिंग्स से आप चेंज कर सकते हो। और भी बहुत सी सर्विसेज हैं, कॉन्टैक्ट बुक को इट्स एक्स्ट्रा यहाँ पर आपको बोल रहा है। और दूसरा बोल रहा है कि opt out of promotional message, promotional message भी आप यहाँ से अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो। डाउनलोड योर डेटा आप डाउनलोड कर सकते हो। Object to processing, set advertising preferences, यहाँ पर देख सकते हैं कि आप अभी क्या हो रहा है कि स्पॉटलाइट वीडियोस अपलोड किया जा रहे हैं और बहुत से लोग पैसे भी कमा रहे हैं, तो आप एडवर्टाइजिंग प्रेफरेंसेस भी आप सेट कर सकते हो यहाँ पर। और उसके बाद यहाँ पर लास्ट जो यहाँ पर मिल रहा है अपडेट कि यहाँ पर लिखा हुआ है ट्रैकिंग। ट्रैकिंग में क्या है, if you use iPhone with iOS 14.5 और above some specific requirement apply which we have specifies here. यहाँ पर बोल रहा है कि आईफोन 14.5 के बाद अगर कोई भी आप यूज कर रहे हैं आईओएस, तो उसमें कुछ जो है यहाँ पर स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट वो अप्लाई करने के लिए बोल रहा है। तो ये सारे चेंजेज यहाँ पे होने वाले हैं। और ये सारे चेंजेज कब होने वाले हैं, 26 फरवरी 2024 से ये लागू होगा। तो ये अगर आप स्नैपचैट यूज़र हैं तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आपको बताई। उम्मीद है आपको मेरा वीडियो बेहद पसंद आया होगा। ऐसे कंटेंट के लिए आप मेरे चैनल Pandey Hacks को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। थैंक यू सो मच दोस्तों।